साधान, खबरदार, होश यार अभी मैं जो आपसे बात करने वाला हूँ इससे आपके दिलों को ठेस पहुँच सकती है तक्लीफ हो सकती है हो सकता है कि आपको मुझबर गुस्जा आए अपको हो सकता है कि अपने प्रे, मापदंडों, मानदंडों को जब ठेस पहुँचती है तो तक्रीफ होती है और बात हो रही है एक ऐसी फिल्म की इसके बारे में आम तोर पर सारे लोगोंने तारीफें ही तारीफें किये और जब सब लोग आम राहे, लगभगर अश्ट्रे सहमती हो किसी बात पर फिल्म बहुत शांदार है लंबे समय के बाद ऐसी फिल्म आई है और एक आदमी किस तरह से गरीबी से गुर्वस से उठकर उचाई हासिल करता है और मेहनस से दुनिया में कैसे सब कुछ हासिल किया जा सकता है इसकी दास्तान है ऐसी फिल्म के बारे में जो आप क्रिटिकल गेज डालते हैं अपनी आलोचनातनक दिश्टी डालते हैं बहुत सारे लोगों को तकलीफ हो सकती है इसलिए पहले ही मैं अलर्ट कर रहा हूं बाद में मत कहिएगा क्या आपने यह क्या कर दिया तो जिन लोगों को फिल्म से धार्मिक हद तक प्यार है जो उसके बारे में कुछ भी नहीं सुनना चाहते हैं ऐसे लोग क्रिपया इस वीडियो कर ना देखें क्योंकि उनको तकलीफ होगी गारेंटेड तकलीफ होगी बारवी फिल्म मोटे तोर पर देखिए इसको जिस तरह से समिक्षकों ने और मेंस्ट्री मीडिया से लेकर सोसल मीडिया में जिस तरह से इस फिल्म को देखा गया ये फिल्म अंडर डॉग एचीविं सम्थिंग फिल्म है ये फिल्म करीबी से उठकर काम्यावी हासिल करने की फिल्म है इस तरह से इस फिल्म को पोट्रे किया गया है कि किस तरह से चंबल के एक फोटे से गाओं का एक गरीब सा बच्चा दिल लिया कर किस तरह से I.S. officer बन जाता है, I.P.S. officer बन जाता है, ये दास्तान है, simple narrative एक तरह से ता आप देखें, जिसको बोलते हैं कि linear film है, तकलीफ, गरीबी, संगर्स, काम्याबी, मतलब, step by step, मैं इस film में कम से कम 12 ऐसी बिंदु मैं देख रहा हूं, और filmों में आपने भी इसको दे फिल्म हिंदी मीडियम के एक बच्चे के काम्यावी हासिल करने की फिल्म नहीं है, बलकि ये फिल्म privilege की फिल्म है, ये फिल्म विशेशाधिकारों की फिल्म है, ये फिल्म जन्मजात विशेशाधिकारों की फिल्म है, इसका उदाहरन एक एक करके मैं आपको दे रहा हूं, पहला उदारन इस फिल्म को आप चपल वाजों की फिल्म कह सकते हैं इस फिल्म में कई किरदार बार बार चपल उठाते हैं और चपल से किसी न किसी को मारते हैं या चपल दिखाते हैं और ये सारा कुछ उसी परिवार के लोग करते हैं जिस परिवार के मनोज शर्मा IPS बाद में बनते हैं सबसे पहली बार चपल उस परिवार का जो मुखिया है मनोज के पिता मनोज के बाप वो अपने अधीकारी को अपने से उच पधस्त अपने से बड़े पद के एक अधीकारी को चपल दिखाते हैं और आरोप लगाते हुए जिस आरोप की सत्यता साइद हमें नहीं मालूम कि उसकेस में क्या सिसरूप में से कल हुआ कि वो लोकल विधायक के लिए काम करता है और उसका कुछ गलत करने के लिए कहा गया है और नहीं करता है तो इसकी बादचीत के बीट में वो चपल दिखाता है और इसकी वज़े से पाद में फिर उसको नौकरी से बरखास्त किया जाता है तो पहली बार मनोज के पिता चपल कि दूसरी मारते हैं बलकर दो दो बार मारते हैं दूसरी बार चप titanium नोज के भाई मारते हैं जो कर जो ढाछ चला रहे हैं और not कि तीसरी बार चप चलते चलते बच जाता है जब मनोज पर अ मेनेजर एक एलिगेशन लगाता है और मनोज उनको चकपल दिखाता है चकपल मारते मारते रुख जाता है अब भारतिय समाज में कोई एक परिवार बार बार चकपल मार और दिखा रहा है कितना बड़ा प्रिविलेज होगा जब आप MLA के चंचे को चकपल मार रहे हैं आप लाइब्रेरियम से आपको पैसे मिल रहे हैं उसके मैनेजर को आप चकपल मार रहे हैं ये प्रिविलेज कितने लोगों को हासिल है आप इसकी जगा मनोज शर्मा की जगा आप मनोज शर्मा का नाम मनोज मौरी, मनोज पटेर, मनोज यादव, मनोज आटव, मनोज मीना रख के देख लीजे, मनोज गुर्जर चंबल में, बहुत बड़ी संख्या में गुर्जर आवादी है, क्या ये वो भी कर सकता है, सोच कर देखे, हो सकता है, कर सकता है, वो सकता है, वो सकता है, मुझे नहीं कर सकता है, मुझे नहीं मागा, दूसरी बात, चपल के बाद इस फिल् तेजाज बंदूटं In podr से ले या और एक liCency बंदूट अंदर से ले कर आता है फाइरिंग करने कोश़िए को पर यहिसेंसी बंदूख है और उसकी Itzos दादी को जाँने का होसलह है बंदूख चलाने सामाहेंबाग मझे नहीं लगता है सामाहेंबाग नॉर्मल नहीं है भारतिय समाज दोस्ता में हर किसी को इतना विशेशादिकार नहीं है कि वो इतना साहस दिखा सके दिखा कर भी आप से एक सरकारी के अधिकारी पर कंद्चारी पर मंदूग की फाइरिंग करते हैं और इसके बावदूद आप तो बिल्कुल साप बचे रह बलके करने का आप तो साहस ही कहां से आता है तो विशेशादिकार के लिष्ट में ये दूसरी कहानी है तीसरी कहानी ये है जो मनोज के भाई और मनोज जब मिलकर वो जुगार चला रहे होते हैं और MLA के गुंडे या चम्चें के साथ उनकी लड़ाई होती है उसकर पुलि घर से बंदूग लेया दुनाली लेया और थानेदार मनोज को दुनाली ले जाने के लिए चाने देता है जै भारती थाने में ये संभव है कि कोई दो नौजवान लड़के ये करके और थानेदार के साथ मिकल जाए मुझे तो लगता है कि वह वहाँ पर एक एंकाउंटर आम तोर पर भारती थाने की स्थितियों में इस्थितियों में जैस्थितियों में नहीं जैसी नहीं है दुत है लेता है इतनी आसान बात है इतना नॉर्मल है तो मुझे लगता है कि दूसरा प्रिवलेज भी तीसरा प्रिवलेज वह भी आम तोर पर समानने भारतियों के लिए उपलब नहीं है मनोज शर्मा और उसके परिवार के लिए उपलब तो ये एक तीसरी असान समानने बात है चौथी बाद इस फिल्म को अगर कोई ये कहता है कि गरीबी घुर्बत और बहुत नीचे से उठके संगर्स करते वे सतह फोड कर निकल का एक आत्मी काम्यावी हासिल कर रहा है तो मनोज के दादा भारतिय फौज में नॉन कमिशनल आफिसर मतलब सुम्भवता जेसियो सुविदार पद पर हैं और वहां से उसकी वज़ा से उनकी दादी पो पेंशन मिलती है पिता सर्मकारी कर्मचारी है घर में जमीन है गाय है तो यह कोई बीपील परिवार तो नहीं है लब कोई कहे कि यह एक दम गरीवी से उठकर काम्यावी हासिल करने की कहानी है तो इस फिल्म में जो दिखाया जा उसके हिसाब से पुष्ट है तो घर में लाइसेंसी बंदू बहुत राजा महराजा नहीं है लेकिन मतलब एकदम विखारी भी नहीं है तो उस तरह का परिवार भी नहीं है एक और जो मंझे लगता है कि महत्कुम बात देखनी चाहिए वह पांचमा बिंदू है कि घर के अंदर जो चर्चा चलती है बलकि एक और बाती से में जोड़ गर ठीक ठाक घर है मतलब खुल मिला कर लेकाने को मतलब इसके अलावा अगर आप देखेंगे तो एक घर के अंदर चर्चा बार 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 चलती बार्वी पास कर लेगा तो इसको नौकरी मिल जाए यह यह वह बहुत असामान्य सा कॉन्फिदेंस है लब 1995 में आया है दो ज बार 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 बास कर लेगा तो इसको सर्कारी नौकरी मिल जाएगी यह कॉन्फिदेंस भी असमान्य है यह कॉन्फिदेंस भी कहां से आता है देखना पड़ेगा इसका भी सुख जानना पड़ेगा कि यह कॉन्फिदेंस भार भी पास कर लेगा तो बस सेट हो जाए संकत में हैं एक रही होते हैं अगर किसी की हो रहे हैं ऐसार कुछ भाग या कुछ और लेकर आया है पता नहीं जिस पर मुझे तो यकीन नहीं है कि यह कोई कहानी सिंपल है कोई मिश्टर पांडे मिलते हैं वह उसको दिल्ली ले आते हैं यह भी सब क्या मिश्टर पांडे को पता चला होगा कि वह मनोज शर्मा है कि मनोज शर्मा की जड़ा क्या कोई और नाम होता तो भी वह ले आते आप विचार कीजिए मुझा लगता है कि कहानी यहां पर दिलीनियर नहीं है दिल ले आने के बाद मनोज की लाइफ में कौरी भही आते हैं जिनको OBC बताया गया है और OBC चटी बार परिच्छा दे रहें OBC की मेंस क्लियर कर चुके इंट्रीव देंगे तो वह एक तरसे शागिर्दी में इनको ले लेते हैं और बहुत सारी तरह के उनको मदद करते हैं गोरी भाईया बाद में जब अपनी इंट्रीव पास नहीं होते हैं तो चाय की दुकान खोल लेते हैं मुझे लगता है कि प चैने यह मैंने नहीं सुनाए कि कोई ऐसा चाय बाला हो जो UPS सीमेंस की त्होंअ चलारा तो यह और चाट चला सकता है कि और नहीं है पिर मुखरी भाईया मनुर्श शर्मा को अपना घर दे दे रहते हैं और इसके बाद वो त्यारी करता है तो यह सब भी मतलब इतने संज में आते नहीं है स्रद्धा जोशी के साथ जो अवेर मनुज का होता है यह जोशी और सर्मा के अफेर में कोई कोई नॉन लिनियरेटी नहीं है मतलब वो कोई continuity कहीं पर भ्रेत नहीं है भारती समाज के हिसाब से ही वो सारा कुछ है और सब कुछ होते वे भी पता चल जाता है मनुज पिता को कि अरकाब मेंस क्लियर कर चुका है तो फिर वो उसको आने देते हैं इंटर्व्यू के समय भी वो आती है तो मतलब एक सुखद अंत की तरफ कहानी बहुत आसानी से ऐसी कहानियां बढ़ सकती है क्योंकि जो सीविट शर्मा इस नॉर्म इस नॉर्म नॉर्म ठींस क कोचिंग में अड्मिशन भी मिल जाना मतलब बहुत गरिब परिवार का होने से जली के अच्छी कोचिंग में अड्मिशन मिल जाना भी इस तरह से हो नहीं सकता है तो यह भी एक बिंदू है जिस पर की विचार करना चाहिए मुझे रगता है कि यहां पर यह एक नॉन लिन सब्सक्राइब जाता है उस समय वह बड़ा जिकारी बन चुका है सारी सिक्रिटी वह पार करके वह जाता है घर के अंदर और मेंटोर करते हैं फिर मेंटोर सिप उसको मिल जाती है उस आई-एस ऑफिसर की यह भी बहुत असमानिने सा संजोग है जो आम तर पर लोगों की ल पर यह होता नहीं तो मनोज की पिष्ट भूमी का इसमें कितना योगदान है यह देखने वाली बात है इस पूरे फिल्म का जो सबसे जटिल पहलू है मुझा लगता है वह है मनोज का इंटर्वू मनोज इंटर्वू में इंटर्व करते हैं और जिस तरह से जवाब देते ह आपने भी देखा अगर वह बहुत साइट चीने करते हैं तो ब्रोक्रेसी उस तरह से चलती नहीं है तो का दिया जाता है कि आप बाहर जाए इस पीस में यह भी देखा जाता है कि बहुत समाजिनी से अंग्रेजी का एक सब्द बोला जाता है तो उसका मसला पूसता है अगर किसी और के साथ होता तो इसको कितना बड़ा गधा मना जाता है इस संगर्स किया बबैर मनोज महान है और वो एक समाजिन अंग्रेजी का शर्द भी नहीं जानता है ये बहुत बहुत अजीर सी बात है इससे बड़ा आश्चर यह होता है कि इंटर्वी बोर्ड उनको दुबारा बुलाता है जो आमकर पर बहुत ही अजीब सा सुन्जोग है इंटर्वी बोर्ड का कास्ट कंपोजिशन मुझे नहीं मालूम किसी ने अपना वज़न रख दिया होगा एकनो उस समय के प्रिविलेज के बगार मुझे लगता है कि हो सकता है एक जो बारवा प्रिविलेज मुझे लगता है इसमें यह भी है कि अगर आप उस तरह से देखें तो भारत में जिविन भाषा सायों के लोग हैं लेंग्विज के लोग हैं दिली में होने के वज़य से आप अगर इंडी में इंट्रिवी नि पाएगा तो ये तरह का प्रिविलेज है असल में आप दूसरे लेंग्वेज के मकाबले कहने कहीं आप प्रिविलेज पोजिशन में खड़े हैं तो यह बारह बिंदु के बाद फिर मैं सोचता हूँ कि उनुझ की काम्याभी हो सको कैसे देखा जाए दो तो theoretical framework मुझे यहाँ पर मदद करते हैं इस बात को समझने में कि यह क्या हुआ होगा नंबर वन प्रोफिसर पेगी मेकिन्टोस का वाइट प्रिविलेज की जिए थेयरी है वो मुझे इस पामले को समझने मदद करते हैं और दूसरी थेयरी है सी राइट मिल का sociological imagination इन दोनों थेयरीज को अगर आप पढ़ें इसके चोटे-चोटे वीडियोज आप देख सकते हैं Sociological Imagination by सी राइट मिल and White Privilege by Professor Piggy Macintosh इन दोनों को अगर आप चोटे-चोटे वीडियोज में देखेंगे तो मुझे अलबता है कि इस पूरे परिगटना को समझने में आशानी होगी कैसे होता है ना एक कोई एक कंडिट थी जो अभी दो-तीन साल तर लेजिस से पूछा गया था कि साड़ी का आपका जो फॉल है उसके किसकी डिजाइन बनी हुए और उसको उस साल का इंटर्वीव की वो टॉपर थी साल का सबसे ज्यादा नंबर था तो इंटर्वीव बोर्ड अपने समाजिक बाइसे के साथ ही होता है लोग अपना समाज और अपनी पेश्टू में पीछे चोड़के तो आ नहीं सकता है इसका बाइस कलाब अलग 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 धंग से निलता है लेकिन जो कि इंटर्वीव तो यह एक फैक्ट है जो कि रॉहलोह लंदन पर सेक्राविन कमार ने इसंटर्व यह जानती जो यह दो फ्रेम है इसमें इसमें तो प्रिविलेजज जो है वह हमेशा वीजिब्ल नहीं होता है जिसको मिल रहा है उसको भी कई आर विजिबिल नहीं है लेकिन वो उसके साथ चल रहा है तर खास समय में उसको निकाल कर उसका कर ले सकता है यह लगभग आपके वेंक की वह एब्डी है ज़िसके बारे में आपको ही पता नहीं लेकिन वह है मेरा नाम मनुज पांडे या मनुज शर्मा है इसके वज़ा से होटल का मालिक आप पर वेनुवलेंट हो जाए यह इस प्रिविलेज को समझ पाना उतना असान नहीं जो इसका दोश भी नहीं लेकिन वह उस प्रिविलेज को हासिल कर रहा है इमानदारी के उम्मे उससे की जाती उसको पता रहे जब वह इस्तिमाल कर रहा है कि मैंने इस प्रिविलेज का इस्तिमाल किया है या इंट्रीव में जब उसको दुबारा बुलाए जाए जिस्में आपके पास रखा होता है अब अप्सक्राइब को उनके दोस्तों का नेटवर्क मिल जाता है जो अगर वक्कालत में घुछ रहो इसको को लिजियम में बेनीफिट मिल जाता है इसके इस्तिमाल हराज्मी नहीं करता है लेकिन उसके वास होता है और अपसर जब जरुत पढ़ती है तो लोग कर लेते हैं तो यह जो इन्वीजिबल नैपसेक है, इन्वीजिबल बैकपैक है, यह मनोज के कंधे पर लदा हुआ है, मनोज को मैं इसके लिए दोस्त नहीं दे रहा हूँ कि उसका पैदा हुए जहां हुए तो हुए, अब उस प्रिविलेज वाले परिवार के में अगर पैदा हुए त मनोज का कोई दोस्त नहीं है, या वो प्रिविलेजिज के साथ चल रहे हैं, जरवत पड़ेगी तो निकाल के उसका इस्तिमाल करेंगे ही करेंगे, मनोज ने इसका इस्तिमाल किया है, दूसरी जो थिवरी है सोशियोलोजिकल इमेजिनेशन की उसको उनको समझने की जरवत है कि किसी वेक्ति की जो कहानी है, उसके साथ एक समय की भी कहानी चलती है, तो एक आदमी की जो बायोग्राफी है और टाइम की जो जर्नी है, इनके बीच में जगा जगा चीजें फिर इंटर्सेक्शन होती है, उन इंटर्सेक्शन पर टूथ है, एक आदमी की काम्यावी इसको क्रिस्क्रोस किया है इससे भी किसी आदमी की काम्यावी या नाकाम्यावी को देखना चाहिए जैसे अगर आपने 2009 में इंजिनेरिंग के परिच्छा पास की और उस साल आपको नौकरी नहीं मिले तो इसका मतलब यह नहीं है पढ़ने लिपने में घराग थे 2009 चुकी मंदी का शाल था और उस साल में प्लेस्मेंट्स नहीं हुए जंदली नाम तर पर डांसाइजिंग थी इस वज़े से 2009 में आपकी बायोग्रफी 2009 में काट रही है उस जकाप पर जब आपको प्लेस्मेंट्स चाह रहे हैं और इस वज़ेस आप से लिए रहे हैं तो इ एक बेसिक अंडर्श्टेंडिंग होनी चाहिए कि हमें प्रिवलेज मिल रहा है और हमारी कामईबी सिर्फ हमारी कामईबी में इसके पीछे ये 25-30 संजोग आपके जो मैंने गिना यह तो, इसलिए में पड़ा हूँ, संजोग मिझे इसलिए मिल रहा है कि एक प्रिश्यू समझने की जुरत है अगर मैंने इस समिच्छा के जरी आप लोंको दिल दुखाया है तो मैं आपसे बहुत-बहुत माफी मांगता हूं लेकिन मेरा इराधा आपका दिल दुखाने का ही था मैं आपके तयमान दोंको तोड़ना ही चाहा रहा था बहुत-बहुत शुक्रिया धन QR Code के अलावा आप UPI की जर्ये भी मदद कर सकते हैं, आप हमारी UPI ID Newsbeek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं, खाते का नाम है Newsbeek Foundation, अकाउंट नंबर है 0235-887-00000640 IFAC Code है YesB000235, बैंक का नाम Yes Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली, आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं, डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें, टाइप करें Donation space आपका नाम और हमें 859579-4224 प